आप देख रहे हैं यूनिवर्सल न्यूज भार्पिय क्रिकेटर जुजवेंद्र चहल बुद्वार को मतुरा पहुंचे मतुरा पहुंचेए फरहा रस्थित हाथी सलेक्षन केंडर का दौरा किया करीब एक घंटे तक हाथ्यों के सास्थ समय बिताने के बाद चहल ने मीडिया से बात की और मीडिया से रूबरू होते वे चहल ने कहा कि हातियों के संड्रक्षन की जरूरत है इनसे काम नहीं लेना चाहिए भारतिय किर्केटर टीम में स्पीनर यूजबेंद्र चहल बुद्वार को मत्वरा परुके फरहाट छेतर में इस्थित हाती संड्रक्षन केंदर में पहुंचे इस संड्रक्षन केंदर में एंजियों के लोग ऐसे हातियों का संड्रक्षन कर रहे हैं जिने या तो सरक्ष में परयोग किया जाता था या इनसे काम लिया जाता था जंजीरों में जकड़े हातियों को मुक्त कराकर संस्था के पदादिकारी इस संस्रक्षन के इंदर में रखते हैं जहां इनका ख्याल रखा जाता है हातियों के बारे में जानकारी करने के बाद चहल मीडिया से रूबर होगी मीडिया से मुखातिब होते हुए चेहल ने किर्केट के सवालों से दूरी बनाते हुए कहा कि हातियों के सव्रक्षन की ज़रुवत हैं और हाती आक्रामक नहीं होते हैं अज मैं यहां पर पहली बार आया हूँ और मेरके काफी अच्छा लगा जो मतलब एलिफेंट के लिए था जो मुझे जो डर लगता तो मुझे असली में पता लगा कि आप उनके साथ अगर टाइम स्पेंट करेंगे तो आपको कैसा फील होगा वो इतने बुरे भी नहीं है कि मतलब आप लोग उनसे डर है क्योंकि और जितने लोग मैं चाहता हूँ कि मेरा मेसेज है जितने लोग आप जितने भी उनसे काम करवाते हैं करके तो प्लीज मैं चाहता हूँ कि वो चीज बंद होनी चाहिए क्योंकि आज मैंने उनके साथ रहे के देखा है कि उनको भी पे अदेब में तो कि नहीं को एक रचे बाती है कंग।